आपसे मतलब ठंड है, आप पूरे उसी मिजाज में भी दिखाई दे रहे हैं, लेकिन ये जो पतझड़ आपकी पार्टी का है, ये तो मतलब चुनाव आते आते कोई नेता बचेगा ममता दीदी और उनके भतीजे के अलावा?
देखिए, हमारे पार्टी में आज भी 200 के करीब एमएलए हैं। जो लोगों को पांच साल बाद इलेक्शन के दो महीने पहले उनको लग रहा है कि उनका बात कोई सुन नहीं रहा है, वो काम नहीं कर रहा है, तो वो अभी पार्टी स्ट्रिक्ट हो गई है, इसीलिए पार्टी ने vaishali dalmiya को निकाल दिया है पार्टी से। और आपको एक चीज समझना पड़ेगा, लोक, लो, लोकतंत्र और गणतंत्र दोनों है हमारी पार्टी में, पर vaishali dalmiya कौन थी?
लोकतंत्र है कि नहीं, वो तो अपनी बात रख रही थी।
जगमोहन नहीं नहीं, गणतंत्र है हमारे पार्टी में, नहीं गणतंत्र है।
गणतंत्र या गणतंत्र? गणतंत्र है।
और आपको यह भी समझना पड़ेगा कि vaishali dalmiya को जो उन, वो जिनकी बेटी है उनके सम्मान में दीदी ने उनको विधायक बनाया था, और आज सडनली उनको लग रहा है कि उनको कुछ मिला नहीं है, वो काम नहीं कर पा रहे। तो ऐसे लोग जो इलेक्शन से पहले अपना चेहरा दिखाते हैं और मुखौटा उतार देते हैं।
जब आप सुने, सुनेंगे ही नहीं अपने नेताओं की, मतलब या तो आ, आ, यहाँ पर सिर्फ दो तीन गिने चुने ऐसे नेता हैं जिनकी चल रही है, बाकी नेताओं की आप लोग सुनेंगे नहीं तो वो क्या करेंगे?
देखिए, सुनते तो हम सबकी हैं, पर इन लोगों की ख्वाहिशें थोड़ा ज्यादा बढ़ गई हैं इलेक्शन से पहले, तो ये लोग अपना रंग दिखा रहे हैं, तो इसीलिए हम लोग जो एसिम्टोमेटिक नेता थे वो अभी जो सिम्टम्स दिखा रहे हैं तो हम लोग उनको वैक्सीनेट करके निकाल रहे हैं।
और इनके जो सिम्टम्स दिखाने वाले नेता हैं, बीजेपी बाहें फैलाकर उनका स्वागत कर रही है कि आइए यहीं पर फैलाइए जो कुछ भी फैलाना है। जीत, जीत के लिए क्या TMC नेताओं के भरोसे है बीजेपी?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी को लोकसभा के चुनाव में चालीस फीसदी वोट आए थे, हम अठारह सीट जीत के आए थे, तो इसलिए आपका ये सवाल पूर्णतः सही नहीं है। लोकतंत्र में किसी
तो नजर तो रहती है ना TMC के नेताओं, उकसाने का भी काम कर रही है बीजेपी।
अगर भारतीय जनता पार्टी के उकसाने से लोग बाहर आ रहे हैं तो फिर एक सवाल उठता है कि तृणमूल कांग्रेस अपने नेताओं को संभालने में व्यर्थ है कि भारतीय जनता पार्टी उकसा रही है और वो बाहर आ जा रहे हैं। अगर ऐसा होता तो रिजू को भी हमारे पार्टी में शामिल हो जाना चाहिए, मैं भी उकसा देता हूँ। ऐसा नहीं होता है। जिनको लग रहा है कि तृणमूल कांग्रेस के अंदर वो उपेक्षित है, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, वो स्वयं उन लोगों का आरोप है। सही गलत क्या है ये दोनों पक्ष, तृणमूल कांग्रेस और ये उनका मामला है। मैं बाहर से इस पर मेरा कोई भी टिप्पणी करना उचित नहीं होगा।
आप लोग मजे ले रहे हैं ना, उनकी पार्टी में भगदड़ मची हुई है, आप लोग तो मजे ले रहे हैं।
देखिए, एक जिम्मेदार भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता के नाते मैं इतना कह सकता हूं, भारतीय जनता पार्टी में कौन शामिल होगा नहीं होगा ये उसका निजी निर्णय होगा। हम किसी भी पार्टी के तोड़ फोड़ में हमारा कोई दिलचस्पी नहीं है, ये उनका निर्णय है।
ये तोड़फोड़ नहीं करते हैं तो फिर तोड़फोड़ के आरोप क्यों लगाते हैं आप लोग?
मैं, मैं, मैं बता रहा हूं, इनके अठारह सांसद हैं दो हज़ार उन्नीस से। कोरोना गया, कोरोना जैसा महामारी गया, अम्फान गया, एक सांसद दिखे नहीं, ठीक है। अभी इनके जो पहले सारी के जो नेता थे वो अभी बैक बेंचर्स हो गए। अभी इनको हमारे जो नेता थे वो जो लोग स्टेट मशीनरी, मैं बोल रहा हूं ना, जो हमारे पार्टी के नेता थे, जो लोग अभी खुद बोल रहे हैं कि हम लोग दो हज़ार चौदह से बीजेपी का काम कर रहे थे अंदर में रह के, जो लोग खुद सीबीआई ईडी से प्रोब हो रहे हैं, आज वो जाके इनके पहले नेता बन रहे हैं और इनको सल्यूट करना पड़ रहा है।
वो तो आपको भी बुला रहे हैं, कह रहे हैं मैं उकसा रहा हूं, हमारी पार्टी में शामिल हो जाइए।
ये तो दुख का बात है बीजेपी को लेके।
ये मतलब सैल्यूट करने की नौबत क्यों आ गई? जिसके खिलाफ आप लोग आग उगलते थे, जहर उगलते थे, उन्हीं को आप फूल बरसा रहे हैं।
हमारी चिंता न करे रिजू दा, रिजू भाई अपनी पार्टी की चिंता करे। रहा बात कि हम लोग
सर, इतनी मासूमियत से रितेश जी आप बातें तो कर रहे हैं, लेकिन ये बात तो सही है ना कि इनकी पार्टी के नेताओं के भरोसे बीजेपी इस समय मतलब पूरी की पूरी फोर्स यहाँ पर आ चुकी है ताकि TMC में तोड़फोड़ करके उनके नेताओं को शामिल करो और चुनावी जीत हासिल करो।
देखिए, दूर दूर तक ऐसा कोई मानना नहीं है। हम वापस आपसे कह रहे हैं, 2018 के चुनाव से पहले हमारे गृह मंत्री जी, तत्कालीन भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष, हर कार्यक्रम में कहते थे कि चुनाव के परिणाम आएंगे, हम 22 सीटें जीत के आएंगे। हम 18 जीते, दो बहुत नैरो मार्जिन से हम हार गए। लगभग हमारा जो टारगेट था हम उसके पास थे। इस बार भी हमारा टारगेट है 200 के पार, हम 50 फीसदी के।
तो वो तो पीएम को चुनने के लिए था ना, इस बार तो सीएम को चुनने का चुनाव है।
मैडम चित्रा जी,
कौन है सीएम आपका कैंडिडेट कोई है मुख्यमंत्री का?
भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रीय पार्टी है। भारतीय जनता पार्टी के बारे में थोड़ा जानकारी कर लीजिए रिजू भाई। हम जहां भी विपक्ष में होते हैं, पूरी पार्टी कलेक्टिव, पूरी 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 पार्टी कलेक्टिव लीडरशिप के साथ लड़ती है।
और ये तो यूपी नहीं है, ये बंगाल है।
चुनाव परिणाम आने के बाद पार्टी का पार्लियामेंट्री बोर्ड विधायकों से बातचीत करके नेता चुनता है। एक भी प्रदेश दिखा दीजिए जहां भारतीय जनता पार्टी।
अरे चुन चुन के उनके नेताओं को शामिल करा रहे हैं, आप कह रहे हैं कि पार्लियामेंट्री बोर्ड
चित्रा जी,
इनके पास
चित्रा जी जवाब
चुनता है।
तेरह सीएम कैंडिडेट इसलिए डिक्लेयर नहीं कर।
जवाब पूरा कर लीजिए। एक भी प्रदेश बता दीजिए। उत्तर प्रदेश का इन्होंने जिक्र किया, मैं उत्तर प्रदेश का ही बात करता हूं। क्या उत्तर प्रदेश में चुनाव से पहले 2017 में हमने योगी जी का नाम आगे किया था? नहीं किया था। पूरी पार्टी यूनाइटेड,
ये बात तो सच है, ये बात तो सच है, ये तो मोदी जी के नाम पर जीत रहे हैं ना, इसी से तो आप लोग को दिक्कत है।
तो वही तो वही तो हम तो वही बोल तो बात एक बात बता रहे हैं, अगर मोदी जी मैजिक अगर बंगाल में चल रहा होता ना, तो एक पैंसठ साल के औरत के सामने सिर्फ बयालीस लोकसभा आसन के लिए मोदी जी और अमित शाह जी को बत्तीस बार आना नहीं पड़ता बंगाल में। तो ये पहला बात। और दूसरा, और अरे मेहनत कितना मेहनत कर, यहाँ आके बस जाए ना, कौन मना कर रहा है।
तो वो लोग मेहनत करते हैं चुनाव जीतने के लिए, वो मेहनत करते हैं, आपको क्या दिक्कत है?
बट बात यह है कि जब आपके पास कोई सीएम कैंडिडेट नहीं है, आपके अंदर में तेरह तेरह सीएम तो कैंडिडेट है, एक सीएम कैंडिडेट नहीं, ममता बनर्जी ने डिक्लेयर कर दिया वो नंदीग्राम से खड़ी हो रही, उनके अगेंस्ट में कौन खड़ा, कौन बोला?
तो शुभेंदु जी जा तो रहे हैं नंदीग्राम, शुभेंदु अधिकारी जा तो रहे हैं, कह रहे हैं पचास हजार से हरा देंगे ममता बनर्जी को।
उनका ऑफिशियल ऑफिशियल डिक्लेरेशन नहीं हुआ। अरे शुभेंदु अधिकारी स्टेज में अभी इतने प्रेशर में है ना, इंसेंटिवाइज्ड है, अभी बहुत कुछ बोलेंगे। वो ओपनली उनका पार्टी डिक्लेयर कर दे, वो खड़े हो रहे हैं। पार्टी क्यों नहीं डिक्लेयर कर रहा है ऑफिशियली कि शुभेंदु अधिकारी कैंडिडेट है ममता बनर्जी के सामने? ये तो नहीं किया बीजेपी, ये तो नहीं किया, ना ही सीएम कैंडिडेट डिक्लेयर।
अरे वो।